Namaskaar Dosto, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं technical guruji में। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में android N की Developer Preview ROM को flash कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, वो भी बिना किसी laptop या computer के। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, नॉर्मली इसमें दो तरीके हैं। कुछ लोग जो हैं वो computer के थ्रू flash कर रहे हैं, लेकिन वो तरीका जो है वो इतना ठीक नहीं है। पहली बात तो ये कि वो प्रोसेस काफ़ी टिपिकल है, आपको पहले रोम को डाउनलोड करना है, उसके बाद में आपको अपने बूटलोडर को अनलॉक करना है, उसके बाद में आपको मैनुअली flash करना है, आपका सारा डेटा जो है वो चला जाएगा। लेकिन दूसरा तरीका जो काफ़ी यूनिक है इस बार अपने गूगल के साथ, वो ये कि गूगल ने आपको एक क्लिक मेथड दिया है। अगर आप डायरेक्टली अपने डिवाइस को एक एंड्रॉयड बीटा टेस्टिंग प्रोग्राम में एनरोल करते हैं तो आप बड़े ही आराम से एक OTA update के थ्रू android N की Developer Preview ROM को flash कर सकते हैं। और अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको आने वाले सभी अपडेट्स OTA के थ्रू मिलेंगे, और जब android N की स्टेबल रिलीज आ जाएगी तो आपको वो भी OTA के थ्रू ही मिलेगा। अगर आप manual flashing करते हैं तो आपको दोनों ही बेनिफिट्स नहीं मिलने वाले हैं। साथ ही साथ एक स्पेशल बेनिफिट ये है कि अगर आप चाहते हैं बीच में कभी भी वापस जाना Marshmallow में, तो आप वो भी डायरेक्टली अपने फ़ोन से ही जा सकते हैं बिना किसी टेंशन के। तो इसका मतलब ये तरीका सबसे सेफ है, सबसे ईजी है, और सिर्फ एक क्लिक में आपको पूरी की पूरी तरीके से अपने फ़ोन में android N का मजा उठाने का फायदा देता है। तो दोस्तों देखिए, इसके अंदर आपको सबसे पहले क्या चाहिए कि आपके पास में कंपैटिबल डिवाइस होना चाहिए। वो या तो हो सकता है nexus 6 या फिर nexus 5x, nexus 6p, या फिर अगर आपके पास में एक टैबलेट है तो आप यूज कर सकते हैं nexus 9 और या फिर पिक्सल सी। तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको एक लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप वहां पे जा सकते हैं, आप स्क्रीन पे भी दे सकते हैं, और अपने ब्राउजर पे जाने के बाद में आप उस लिंक को ओपन कर लीजिए। जैसे ही आप उस लिंक पे ओपन करेंगे तो आपको एक लॉगिन करने के लिए पूछेगा। मैंने ऑलरेडी लॉगिन किया हुआ है, और लॉगिन करने के बाद में आपको ऐसा स्क्रीन दिखाई देगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा आता है एंड्रॉइड बीटा प्रोग्राम, और यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कि इसकी डिटेल्स हैं, कैसे कैसे क्या क्या काम करता है। और देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आता है your eligible devices nexus 6p, लेकिन इसको एनरोल अभी तक नहीं किया है मैंने। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ एनरोल डिवाइस पे, टर्म्स एंड कंडीशंस पे एग्री करता हूँ और करता हूँ ज्वाइन बीटा पे। चलिए देखिए डिवाइस जो है वो एनरोल हो चुका है, और अब ये बोलता है कि मुझे एक सिस्टम अपडेट आना चाहिए, और अगर सिस्टम अपडेट नहीं आता तो मैनुअली भी चेक कर सकता हूँ। और देख लीजिए मुझे यहाँ पे ऊपर एक सिस्टम अपडेट आ चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एंड्रॉइड बीटा प्रोग्राम। मैं इसको यहाँ पे क्लिक करता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे बोलता है कि this update will install a preview version of Android N on your Nexus 6P, new features include multi window support, direct reply and many more. और ये बोलता है कि ये जो वर्जन है ये इतना स्टेबल नहीं है, कुछ कुछ इसमें दिक्कत हो सकती है, लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो आप इसको install कर सकते हैं। तो चलिए मैं क्लिक करता हूँ डाउनलोड पे, और देखिए यहाँ पे आपको एक छोटी सी एक बार नजर आएगी। ये देखिए डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है, और यहीं पे आपको एक येलो स्ट्रिप चलती है, और जैसे डाउनलोड हो जाएगा आप इसको एज एन OTA बड़े ही आराम से यूज कर सकते हैं। तो मैं अभी इसको स्किप कर देता हूँ, फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ और मैं आपको दिखाऊंगा कि ये कैसे काम करता है। तो देखिए दोस्तों ये हमारे डाउनलोड भी हो चुका है और लिखा हुआ आ रहा है डाउनलोडेड एंड वेरीफाइड, और नीचे यहाँ पे लिखा आ रहा है रीस्टार्ट एंड install. तो अगर मैं क्लिक करता हूँ तो डायरेक्टली फोन में ही अभी android N install हो जाएगा। तो आइए देखते हैं इसको रिस्टार्ट करके और ये किस तरीके से काम करता है। तो चलिए बटन दबा देता हूँ। Rebooting in seven seconds, six seconds, five, four, three, two, one.
तो ये देखिए दोस्तों, हमारा फ़ोन दोबारा से रीस्टार्ट हुआ है और मेरे ख्याल से जो android N है वो हो चुका होगा। मैं पासवर्ड डालता हूँ, लॉगिन करता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे हुआ है। चलिए दोस्तों, हम आ चुके हैं हमारे फ़ोन में वापस और अभी हम देखते हैं सेटिंग्स में जाके कि एंड्रॉयड का वर्जन जो है वो कौन सा है हमारे फ़ोन में। तो चलिए हम यहाँ गए और सेटिंग्स में गए। सेटिंग्स में ये देखिए, तो अभी android N हमारे फ़ोन में आ चुका है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। और ये देखिए अबाउट फ़ोन गए हैं, एंड्रॉयड वर्जन। चलिए android N जो है वो हमने बड़े ही आराम से flash कर लिया है और मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर आपने अभी तक technical guruji को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप स्क्रीन पे दिख रहे लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए आने वाली वीडियोस में android N के स्पेशल फीचर्स के बारे में बात करने वाला हूं और मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से काम करता है और आपको इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें मिल जाती हैं। तो दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।